जो इंसान माँ का कदर नहीं करता उससे पूछो जिसकी माँ नहीं होती। मेरी माँ नहीं है, नहीं माँ है ना पापा है, मुझे बहुत याद आती है उनकी। कोई नहीं संभालने वाला है मुझे। मेरी सासू माँ है, मैं उसी को माँ मानती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं अभी कितना टाइम हो रहा है, अभी बज रहे हैं 6:15 हो रहे हैं। तो अभी मैं संझावती जला कर बैठी हूँ। तो मैंने एक वीडियो देखा, उस वीडियो में मैंने उस वीडियो को देखा तो मुझे आत्मा से एकदम रोना आ गया। तो मैं ये कहना चाहती हूँ आप लोग से कि उस वीडियो में मैंने ये देखा कि एक बूढ़ी माता थी, मतलब एक माँ थी। तो उसमें वो मतलब वो ऐसी थी एकदम बहुत एकदम झुकी झुकी थी, बहुत झुकी थी कि नहीं वो ढंग से चल सकती थी, नहीं वो ढंग से बोल पा रही थी। तो वो उस वीडियो को मैंने देखा तो मुझे रोना आ गया। मुझे ये नहीं समझ में आता है कि आप लोग ऐसा क्यों करते हैं। एक माँ अपने 9 महीना पेट में रख के, अपने कोख में रख के जिस तरह 9 महीना गुजारती है, इसकी इसलिए गुजारती है कि वो उसका बेटा बड़ा हो के मुझे घर से बाहर निकाल दे। क्यों ऐसा आप लोग करते? एक माँ नहीं संभालती आप लोग को, 9 महीना पेट कोख में रखती है, ऊपर से पूरा 20 साल 25 साल तक आपको संभालती है, पढ़ाना लिखाना, उंगली पकड़ के चलना सिखाना, सब कुछ करवाती है। उस माँ को कोई असर नहीं होता क्योंकि वो 9 महीना कोख में दर्द, कोख में रख के जन्म देती है, दर्द से झेलती है। जब वो बेटा बड़ा हो जाता है तो वो बेटा उस माँ को भार लगने लगता है। क्यों? एक माँ को रख नहीं सकते? माँ कब तक जिएगी? जब बूढ़ी हो जाती है वो कब तक जिएगी माँ? मैं क्या बताऊँ अपने बारे में, मेरी माँ नहीं है, लेकिन जब भी इस वीडियो ऐसा ऐसा वीडियो देखती हूँ तो मुझे रोना आता है। जो इंसान माँ का कदर नहीं करता उससे पूछो जिसकी माँ नहीं होती। मेरी माँ नहीं है, नहीं माँ है ना पापा है, मुझे बहुत याद आती है उनकी। कोई नहीं संभालने वाला है मुझे। मेरी सासू माँ है, मैं उसी को माँ मानती हूँ।
मेरा एक छोटा बेबी है, सब अकेले संभालती हूँ। मेरी सासू माँ भी है, लेकिन उनसे भी कुछ नहीं होता है, वह मतलब उनका भी तो तबीयत ख़राब रहता है, फिर भी मैं पूरा घर संभालती हूँ, अपने बच्चे को संभालती हूँ। कि आप लोग से एक माँ नहीं संभालती है? जो माँ 9 महीना कोख में रख के पैदा करती है, जन्म देती है, वो माँ नहीं संभालती आपसे। एक वाइफ 4 दिन के लड़की के घर में आ जाती है तो उसके बाद पे उस माँ को निकाल देते हैं। यहाँ कल होके आपका भी बेटा होगा, आपका भी बेटा ऐसा करेगा तो कैसा लगेगा आप लोग को कि जो बेटा को मैंने पोसा पाला, सब कुछ सिखाया, पढ़ाया लिखाया, सब कुछ किया, आज वो घर से बाहर निकाल दिया मुझे, कैसा लगेगा? मेरा भी एक बेटा है, मैं जैसा करूँगी वैसा वो भी करेगा। तो बस मैं आप लोग से ये कहना चाहती हूँ कि अपने माँ का कदर करिए। जिसकी माँ नहीं है ना, उससे पूछिए कि माँ का कदर क्या होता है, माँ ना होने का उसका असर पूछिए। मेरा जब बेबी हुआ तो मुझे संभालने वाला कोई नहीं था, अभी भी नहीं है। मेरा बेबी मेरा बहुत छोटा है, फिर भी मैं संभाल रही हूँ बिना माँ का। तो आप लोग प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, अपने माँ का कदर कीजिए, रोड पर भटकने मत दीजिए। बहुत तकलीफ़ होता है मुझे, मैं ये सब वीडियो देखती हूँ तो। बाकी आप लोग अगर जो भी गलती से अगर बोल दिया हो तो उसके लिए माफ़ी मांगूंगी, लेकिन ये बात सच है, अगर मानती सास भी होती है, सास भी माँ बना करके, लेकिन हाँ कुछ सास ऐसी होती है कि जो अपनी बहू को नहीं मानती, अपनी बहू को नहीं मानती, अपने बेटे को। तो क्या हुआ, एक बेटा तो अच्छा दे दी ना, एक पति तो दे दी ना, उसी माँ के कोख से निकली है वो, निकला है। तो बस इसी समझ के रह जी कि चलो ठीक, कोई बात नहीं, सास नहीं मानती है तो क्या हुआ, पति तो मानता है ना। मेरा पति बहुत मानता है, इसलिए मैं अपनी सास को बहुत संभाल कर रखती हूँ। थोड़ा बहुत झगड़ा चलता है फिर भी मैं अकेले घर में उसको संभाल कर रखती हूँ, सब कुछ करती हूँ। मेरी ननद नहीं है, मेरी सिर्फ घर में सास से पति है और मेरे देवर है, सबको संभाल के चलती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी माँ को रोड पर भटकने मत दीजिए, क्योंकि बहुत दर्द से बच्चे को कोख से निकालती है वो, बहुत दर्द झेलती है। इसका असर आपको नहीं होगा तो अपने वाइफ से पूछिए कि क्या असर होता है उसका।
अगर गलती से भी कुछ गलत चीज़ बोल दी होंगे तो आप लोग माफ़ कीजिएगा मुझे। तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि बहुत बहुत लोगों को देखती हूँ कि अपने माँ को वृद्धाश्रम छोड़ाते हैं, बहुत लोग को रोड पर भटकते छोड़ देते हैं, मरते छोड़ देते हैं। क्या बूढ़ी हो जाती तो आप लोग को भार होने लगता है, क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा मेहनत, अब थोड़ा सा उनका सेवा कीजिएगा तो पुण्य किसको मिलेगा, आपको मिलेगा। तो बस यही कहना चाहती हूँ मैं, माँ का कदर कीजिए, अपने माँ को रोड पर भटकने मत दीजिए। 2 रोटी खाएगी, ज़्यादा नहीं, 2 रोटी पति को बनाना, 2 रोटी बच्चे को बनाना, 2 रोटी देवर को बनाना, उससे भार नहीं है, लेकिन 2 रोटी अगर माँ को खिला दोगे तो उससे भार हो जाएगा नहीं, उनके आशीर्वाद से और घर में बढ़ेगा। तो प्लीज़ doston, आप प्लीज़ भाई लोग बहन लोग जो भी आप लोग ऐसा करते हैं, सास हो, माँ हो, बेटा हो, बहू हो, प्लीज़ आप लोग ऐसा मत कीजिए। अपनी माँ को रोड पर मत भटकने दीजिए। बहुत मुश्किल से मेरा भी एक बेबी है, मेरी माँ नहीं है, फिर भी मैं उसको संभालती हूँ, मेरे सास नहीं संभाल पाती है क्योंकि वो भी मतलब है बूढ़ी ही है, नहीं संभाल पाती, थोड़ा सा बीमार रहती है। तो बस आप लोग से यही कहना चाहूँगी कि अपनी माँ को भटकने नहीं दीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा कि ताकि उनको भी पता चले कि एक माँ का कदर क्या होता है। उनसे जाकर पूछो कि जिसकी माँ नहीं है। मेरी नहीं माँ है ना पापा है, सब गुजर गए हैं, तब इतना तकलीफ़ होती है कोई वीडियो देखते हैं तो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और ये मत सोचिएगा कि मैंने वीडियो लाइक कमेंट सब्सक्राइब के लिए किया है, बस आप लोग को समझाने के लिए है, बाकी आपका मर्जी। तब।